नमस्कार, janbhawanatimes से मैं पारिजात आपका एक बार फिर स्वागत करता हूं। कश्मीर एक बार फिर सुलगने लगा है। धारा 370 खत्म होने के बाद से एक बार फिर कश्मीरी पंडित आतंकियों के निशाने पर आ गए। कश्मीरी घाटी में आतंकी लगातार कश्मीरी पंडितों को निशाना बना रहे। गुरुवार को आतंकियों ने ऐसी एक नापाक हरकत को अंजाम दिया। आतंकियों ने दिन दहाड़े एक कश्मीरी पंडित को निशाना बनाया और उनकी जान ले ली। बड़गाम के चडूरा में तहसील परिसर में आतंकियों ने धावा बोला, दफ्तर के अंदर घुस गए। वहां पर काम कर रहे कर्मचारी राहुल भट्ट का पहले उन्होंने नाम पूछा और फिर ताबड़तोड़ गोलियां उन पर बरसा दी। इस हमले के बाद दफ्तर में अफरा तफरी का माहौल देखा गया। किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा था, लोग भाग रहे थे जान बचाने के लिए। गोली लगने के बाद राहुल भट्ट दफ्तर के फर्श पर ही गिर पड़े, जिन्हें आनन फानन में श्रीनगर के अस्पताल में ले जाया गया, उन्हें वहां भर्ती कराया गया, लेकिन उनकी जान नहीं बचाई जा सकी। राहुल भट्ट सरकारी कर्मचारी थे। घटना के बाद राहुल भट्ट के परिवार का रो रो कर बुरा हाल है। राहुल की पत्नी मीनाक्षी ने सेना से अपील की है कि उनके पति के हत्यारों को 2 दिन के अंदर मार गिराया जाए। उन्होंने घाटी में कश्मीरी पंडितों की सुरक्षा का मुद्दा भी जोर शोर से उठाया। राहुल की पत्नी मीनाक्षी का कहना है कि घाटी में कश्मीरी पंडित बिल्कुल असुरक्षित है, वो डर के साए में वहां जी रहे हैं। आतंकियों को अपनी हरकतों से दहशत फैलाना है, इसलिए वे कश्मीरी पंडितों को निशाना बना रहे हैं। उन्होंने कहा कि सरकार को हमारी चिंता नहीं है, हमें बलि का बकरा बनाया जा रहा है। सरकार पर आरोप लगाते हुए मीनाक्षी ने कहा कि हमारी सुरक्षा के बारे में सोचा नहीं जा रहा है। राहुल की पत्नी मीनाक्षी ने बताया कि राहुल भट्ट पहले बड़गाम के डीसी दफ्तर में तैनात थे। 2 साल पहले उनका ट्रांसफर चडूरा में कर दिया गया। राहुल लगातार ट्रांसफर की मांग कर रहे थे, लेकिन डीसी बड़गाम और अन्य अधिकारियों ने उनकी एक न सुनी। मीनाक्षी का कहना है कि जब कश्मीर में 2 शिक्षकों की हत्या हुई थी तब भी राहुल ने सुरक्षा का हवाला देकर अपने ट्रांसफर की मांग उठाई थी, लेकिन उनका ट्रांसफर फिर भी नहीं किया गया। मीनाक्षी ने कहा कि सरकार की जिद का बदला आतंकी हम लोगों से ले रहे हैं। उन्होंने राहुल के हत्यारों को 2 दिन में मार गिराने की मांग की है। उन्होंने सुरक्षा पर सवाल उठाते हुए कहा कि जब कोई घटना हो जाती है तो आर्मी आतंकियों को मार गिराने की बात करती है, लेकिन पहले उन्हें मारा जा सकता है ताकि ये घटना न हो। जब खतरा इतना बड़ा है तो हमें सुरक्षा क्यों नहीं मिलती है। चडूरा तहसील की सुरक्षा पर भी मीनाक्षी ने सवाल उठाया। उन्होंने कहा कि दफ्तर परिसर में सुरक्षा का कोई इंतजाम नहीं है, तभी तो आतंकी बेरोक टोक दफ्तर परिसर में दाखिल हो गए। आतंकियों ने पूछा राहुल कौन है और फिर उन पर गोलियां बरसा दी। उन्हें संभलने का मौका भी नहीं मिला। मीनाक्षी ने इसके साथ ही दफ्तर के कर्मचारियों पर भी शक जताया कि उनमें से किसी ने आतंकियों से जानकारी दी है और उनके तार उनसे जुड़े हुए, तभी राहुल का नाम और पता आतंकियों तक पहुंच पाया और यह हत्या हुई। मीनाक्षी रोते हुए बताती है कि घटना से 10 मिनट पहले उनके पति राहुल भट्ट से उनकी बात हुई थी।
फोन के दौरान उन्होंने उनसे कहा था कि जल्दी आना, एक बर्थडे पार्टी में चलना है। मीनाक्षी ने कहा था अपने पति राहुल भट्टे से, जो इस दुनिया में नहीं है, वो बर्थडे पार्टी ज़रूर हुई लेकिन उसमें वो शामिल नहीं हो सके। उन्होंने घर जल्दी आने की हामी भरी थी, कहा था जल्दी आता हूँ, और वो पार्टी फिर हो नहीं पाई। कश्मीरी पंडितों की सुरक्षा पर सवाल उठाते हुए मीनाक्षी ने कहा कि कश्मीर में हालात बहुत ख़राब हैं, कश्मीरी पंडितों के लिए कोई सुरक्षा नहीं है, उन्हें बलि का बकरा बनाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि अगर सुरक्षा होती तो आज मेरे पति मेरे साथ होते, आतंकियों की गोली का निशाना नहीं बनते। मीनाक्षी ने कहा कल राहुल की बारी थी, अब किसी और की बारी हो सकती है। फिर मिलते हैं अगले अपडेट में, देखते रहिए janbhawanatimes. नमस्कार।